What's up YouTube, this is Rohit Khatri and I'm back with another video. अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और साथ साथ घंटे को दबाएं और Instagram पे जरूर फॉलो करें। Instagram पे फॉलो करना ना भूलें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो Instagram पे फॉलो करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डायरेक्ट पहुंच जाओगे, वहां फॉलो करो, सपोर्ट दिखाओ, क्वेश्चन पूछो, वीडियो जरूर बनेगी। सबसे पहले guys thank you very much for all your support. ऐसे वीडियो को लाइक करते रहे, लाइक करना ना भूले, अपना चैनल सपोर्ट होता रहेगा। तो Instagram पर डीएम्स आ रहे थे बहुत सारे, तो उनमें से मेरे को एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लगा। क्वेश्चन था कि एक इंसान है, वो जिम जाने का उसके पास टाइम नहीं है, वो ऑफिस में रहता है, उसको काम बहुत होता है, तो उसका वेट बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, और वो चाह कर भी जिम नहीं जा सकता क्योंकि लाइफ में काम भी बहुत ज़रूरी है, हेल्थ भी ज़रूरी है मानता हूँ, बट इंसान काम को ज़्यादा प्रायोरिटी देता है, जो कि सबकी डिफरेंट थिंकिंग है, वो आपकी मर्जी है। तो वो क्या करे अगर उसको वेट लॉस करना है तो? इसका मतलब है बिना जिम जाए, बिना वर्कआउट करे कैसे आप वेट लॉस कर सकते हो। अब बात करते हैं आपको डिफरेंस समझाने के लिए कि एक जिम जाने वाले बंदे में और बिना जिम जाने वाले बंदे में डिफरेंस क्या होता है। तो जब एक बंदा जिम जाता है तो वो जिम में जाके तरह तरह की वर्कआउट करता है, कोई कार्डियो करता है, कोई लिफ्टिंग करता है, कोई स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करता है, कोई कुछ भी करता है, मतलब तरह तरह की वर्कआउट करता है जिससे उसकी कैलोरीज बर्न होती है। अब वो कैलोरीज कौन सी बर्न कर रहा है? उसे फूड से मिल रही है जो वो खा रहा है, ठीक है। अब वो बंदा कैलोरीज बर्न कर रहा है, वो फूड से मिल रही है, उसे भी बर्न कर सकता है, एक्स्ट्रा वर्कआउट भी कर सकता है। अब करते हैं बात उस बंदे की जो बंदा जिम नहीं जाता है और नॉर्मल खाना खाता है। आपको पता है हमारा इंडियन फूड, कुछ लोग बोलेंगे अरे हमारे इंडियन फूड के बारे में बोलेगा, हम तो रोटी खाते हैं 50-50, खाओ भाई मेरा क्या है। तो कमेंट में बताए कि क्या लगता है आपको, कुछ भी बता दो, कुछ भी लिख दो। तो अब बात करते हैं उस इंसान की जो लोग नॉर्मल देसी खाना खाते हैं, जो लोग इंडियन फूड खाते हैं। अब उन लोगों का वेट बढ़ता जा रहा है, वो कम भी खा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कहाँ गलती कर रहे हैं, और वो लोग अपना वेट लॉस कैसे कर सकते हैं बिना वर्कआउट करे, जिम जाए। तो पहले देखा जाता है कि गाइज वो पूरे दिन में वो कैलोरीज कितनी ले रहे हैं, मतलब उसका जो मैक्रोज है, प्रोटीन, कार्ब्स एंड फैट, उसकी रेशो क्या है। इंडियन डाइट में कार्ब्स बहुत ज़्यादा है। अब आप कितने भी कार्ब्स खा रहे हो, अब वो आपको एक लिमिटेड अमाउंट में एनर्जी देते हैं। तो अब एक इंसान ने 4 रोटी खा ली, थोड़े से चावल खा लिए, थोड़ा सा कुछ खा लिया, थोड़ा सा कुछ खा लिया, और हफ्ते में 1-2 बार उसने पिज़्ज़ा, बर्गर इन चीज़ों में खा लिया, तो इसमें से जो एनर्जी मिली, आप जिम नहीं जा रहे हो, आपका कोई ज़्यादा वर्कआउट वाला काम नहीं है, तो आप जो कैलोरीज ले रहे हो वहाँ से, किसी भी चीज़ से, फैट से, कार्ब से, प्रोटीन से, वो आप बर्न कब करोगे? लाइक मैं अगर जिम नहीं जाता हूँ तो मैंने भाई नॉर्मल खाना खाया, खाना खाया, मेरा वेट बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि जो मैं खाना खा रहा हूँ वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा है। मैं अपनी हंगर को शांत करने के लिए खाए जा रहा हूँ, खाए जा रहा हूँ, खाए जा रहा हूँ।
अब जो दूसरा बंदा होगा जिम में जाने वाला, उसको पता है अगर उसने एक दिन ज़्यादा खा भी लिया है, थोड़ा ज़्यादा भी खाता है, तो जिम में जाके उसे बर्न कर सकता है। तो सबसे पहला और सबसे ज़रूरी चीज़ है आपको करना है, अगर जो लोग जिम नहीं जाते, अपने मैक्रोस को कंट्रोल करना है। आपको पता होना चाहिए कि आप डेली पूरे दिन में इतनी एक्टिविटी करने वाले हो या आपकी बॉडी इतना बर्न करेगी या इसके बाद आपका फैट नहीं बनेगा। अपना जो कार्बोहाइड्रेट है, जो लोग मोटे हो रहे लाइक 120-150 के आसपास रखे, कॉम्प्लेक्स कार्ब रखे, ताकि जो एनर्जी मिली है आपको खाने से वो सारी खर्च हो जाए। आपको सबसे ज़रूरी ध्यान देना है अपनी डाइट पे। अगर आपका डाइट कंट्रोल है तो आपका वेट लॉस होगा ही होगा, क्योंकि डाइट का सारा रिलेशन है आपके वेट लॉस से। मसल बिल्ड करने के लिए हमें मसल को तोड़ना पड़ता है, बट वेट लॉस करने के लिए हमें ज़रूरी नहीं है वर्कआउट करना पड़ता है। तो अगर आपके मैक्रोस प्रॉपर है, अगर आप कार्ब्स अच्छे ले रहे हो, प्रोटीन हेल्दी अमाउंट पे ले रहे हो, फैट आप ले रहे हो 50 ग्राम तक, प्रोटीन आपका 100 to 150 ग्राम जा रहा है नॉर्मल लोगों का, तो आपको फैट लॉस होगा, क्योंकि आपकी जो पूरे दिन में जो आप खा रहे हो न्यूट्रिएंट वो आपकी बॉडी में काम कर रहे हैं, वो as a store as a fat नहीं होंगे। और आप क्या कर सकते हो, लाइक बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कार में जाते होंगे, ऑफिस जाते होंगे, इधर उधर जाते होंगे, तो आप एक्टिविटी थोड़ी बढ़ाओ। अपनी एक्टिविटी कैसे बढ़ा सकते हो, लाइक अगर आप लिफ्ट में यूज़ करते हो आप स्टेयर में जा सकते हो, क्योंकि उससे हमारी कैलोरीज बर्न हो रही है। मैं बोल रहा हूँ इससे भी मेरी कैलोरीज बर्न हो रही है। आप ऐसे देख रहे हो फ़ोन को या लैपटॉप में, कंप्यूटर में, उससे भी आपकी कैलोरीज बर्न हो रही है। तो आप थोड़ी सी एक्टिविटी अगर बढ़ाओगे तो आपकी कैलोरीज बर्न होगी और उस एक्टिविटी को बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। तो गाइस यही एक तरीका कि आप बिना जिम जाए वेट लॉस कर सकते हो। अगर आप सोच रहे हो कि Fat Burner लेने से या तरह तरह की गोलियां लेने से जो दावा करते हैं कि आपका फैट लॉस हो जाएगा, आपका ये हो जाएगा, चलो मान लिया कि 10% लोगों का हो भी गया, बट क्या होगा, उनको छोड़ती आप और गंदी स्टेज पे आ जाओगे। तो अगर आप प्रॉपर डाइट प्लान फॉलो कर रहे हो फिर तो आपको डिस्क्रिप्शन में जाना चाहिए, सारे सप्लीमेंट के लिंक है। बट अगर आप जिम नहीं जाते हो, आपको वेट लॉस करना है, तो पहले तो इनके चक्करों में ना पड़े जो फैट लॉस सप्लीमेंट होते हैं। आप बस प्रॉपर से मैक्रोस फॉलो करो, आपका कम हो जाएगा। तो ये थी गाइस वीडियो। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, लाइक करना ना भूले। आपका सपोर्ट चाहिए, Instagram पे फॉलो करें, सेम अकाउंट है Rohit Khatri Fitness के नाम से, Instagram पे जरूर फॉलो करें, not piece, और सब्सक्राइब भी करें और घंटे को दबाएं, not peace gains.